नमस्कार दोस्तों, आज ये शर्ट जो हम काटने जा रहे हैं, इसका पेट 48 है और सीना है 42 इंच। तो पेट वाले व्यक्तियों की शर्ट काटने के लिए सबसे पहले हम लोग जिस तरह हर शर्ट में करते हैं, एक निशान ऊपर लगा लेते हैं। और सामने की पट्टी बनाने के लिए भी लगभग दो से ढाई इंच कपड़े को छोड़कर एक सीधा निशान लगा लेते हैं। सबसे पहले हमें लंबाई का निशान लगाना है, जितनी लंबाई हो उससे आधा इंच एक्स्ट्रा करते हुए, और मार्जिन नीचे दामन का दोनों साइड हमें इस तरीके से निशान लगा लेने हैं। और यहाँ से लगभग पौना इंच और ऊपर कर लेंगे। हम लोग आगे का थोड़ा सा क्रॉस रखेंगे जिनका पेट निकला होता है। साढ़े नौ इंच पर हम लोग लगाते हैं आर्मोल्स का निशान। यदि उसके बाइसेप ज़्यादा हैं तो आप लोग दस तक लगा सकते हैं। लंबाई का आधा करने के बाद ढाई इंच इसमें और प्लस कर दीजिए। इस तरीके से हमारे पेट का निशान निकल आएगा। उससे आधा इंच थोड़ा और नीचे कर लेते हैं। सीने का चौथा हिस्सा लगाना है और सवा दो इंच आगे रहेगा लूजिंग के लिए। यदि आपको फिटिंग चाहिए तो दो इंच लूज कर सकते हैं। जितना तीरा है हमारा उसमें आधा इंच प्लस करते हुए निशान लगा लेना है और सीने का बारहवां हिस्सा उससे आधा इंच कम नीचे करते हुए गले का राउंड बना लेना है। इस तरीके से डाउन कर लीजिए। लगभग एक से सवा इंची चौथे हिस्से जो सीने निशान लगाता हूँ वहाँ से अंदर क्रॉस कर लीजिए और इस तरीके से हाथों से शेप को दे दीजिए। जितना हमारा पेट है, अड़तालीस पेट है, वहाँ भी सवा दो इंच की लूजिंग रखेंगे और इसी तरीके से निशान हम लोग नीचे लगाते हैं दामन में भी। पेट से और दामन नीचे तक सीधा रहेगा। हल्का सा आधा इंच अंदर कर लेंगे क्योंकि जब शर्ट आदमी इंक करेगा। और इस तरीके से पट्टी को रखना है और देखिए इस तरीके से निशान को मिला देना है राउंड शेप में। हल्का सा आधा इंच नीचे अंदर कर लेंगे क्योंकि जब शर्ट व्यक्ति इंक करेगा तो झोल नहीं आएगा। सामना हमेशा पौना इंच नीचे क्रॉस रहता है, जो हम लोगों ने दामन का निशान लगाया था इसलिए इतना क्रॉस कर दिया है। ज़्यादा वीडियो लंबा ना हो इसलिए वीडियो को फॉरवर्ड कर दिया है फास्ट में। जो मार्क्स हैं उन मार्क्स पे ही हमें कटिंग करनी है। देखिए सामना हमारा कट चुका है। हल्के से हाले को और सेट कर लेते हैं।
अब आस्तीन काटते हैं। सिंगल पल्ले को एक बार लेकर लगभग जितना आर्मोल्स रखा है साढ़े नौ, तो हमने आधा इंच एक्स्ट्रा किया, दस इंची चौड़ा कपड़ा रख लेते हैं यहाँ पर। और ऊपर से करीब साढ़े चार पर निशान लगाते हैं। आस्तीन जितनी लंबाई है उससे एक इंच कम पे निशान लगा लेते हैं और जितना कफ रखना उतना और एक इंची प्लेट का मार्जिन। इस तरीके से रखकर क्रॉस में हमेशा कफ जो है क्रॉस में लगभग देखिए एक इंची ऊपर क्रॉस जा रहा है, इतना क्रॉस करना है हमें। और से पट्टी से इस तरह सेप दे देना है। इस तरीके से आस्तीन का शेप काट लेना है। दूसरी आस्तीन को भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा बच रहा है आस्तीन का, उसके ऊपर रख कर जमा कर आस्तीन को काट लेना है। बैक को काटने के लिए इस तरीके से कपड़े को फोल्ड कर लीजिए। लगभग जितना हमारा सामना है उससे पौना इंची बैक कम कटती है। सामने को रखना है और लगभग जो निशान लगाया था उससे पौना इंच सामने को मोड़ लेना है और इस तरीके से कपड़े के ऊपर बिछा लेना है बराबर से एकदम आगे से भी।
देखिए इस तरीके से पौना इंच कम से कम बैक से सामना हमारा बाहर रहता है। निशान लगाकर आपको हम नाप कर दिखा देते हैं। देखिए पौना इंच बाहर है। एक तरीका ये भी कि आप यहाँ से पौना इंच बाहर निकाल लें। अब तिवरा के लिए ऊपर से डेढ़ इंची और जितना हमारा तिवरा है उतना और प्लस मार्जिन, मार्जिन पीछे थोड़ा हम कम रखते हैं। इस तरीके से क्रॉस करके हाथों से शेप दे दीजिए।
दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, जानकारी अच्छी लगे तो आप मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। देखिए, बैक को थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं पीछे से। शर्ट हमारी दोस्तों कट चुकी है। अब बारी आती है तिवरा की। देखिए, यहाँ से डेढ़ इंची हमने बैक कम काटी है। ये तिवरे की नाप बता रहे हैं आपको हम। जितना आप यहाँ से कम काटेंगे, डेढ़ इंच, दो इंच, ढाई इंच। देखिए, तिवरा अभी हम आपको बताते हैं कैसे रखा जाएगा। सबसे पहले निशान लगाकर सीधा कर लीजिए। अब डेढ़ इंच जो मैंने कम काटा बैक, उसको यहाँ रखते हैं और प्लस साढ़े तीन इंच। दोस्तों सामने से जितनी भी बैक आप कम काटें, दो, ढाई, तीन इंच, उसमें साढ़े तीन प्लस करना है। देखिए, बाकी पूरा आप तीवरे को रख ही लीजिए इस तरीके से। यहाँ पर हल्का शेप दे दीजिए। नीचे दो सूत कम रखिए, दो सूत ऊपर बढ़ा कर रखिए और थोड़ा सा ये शेप दे दीजिए तो आस्तीन बहुत अच्छे से बैठेगी आपकी। ठीक है दोस्तों, शर्ट हमारी कट चुकी है। दोस्तों, ज़रूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.